कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं हूं गौरव श्रीवास्तव। आप मेरे साथ देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम Baat Apne Desh Ki। तो जो आज हमारा कार्यक्रम का मुद्दा है वो है टोपी। अमूमन टोपी, हम इस टोपी की बात नहीं कर रहे हैं कि जो आदमी धूप से बचने के लिए या अपने आप को फैशन दिखाने के लिए लगाते हैं। यहाँ पर टोपी का जो मुद्दा है वो मुद्दा है राजनीतिक। दोस्तों, टोपी की शुरुआत हिंदुस्तान में बहुत पुरानी है और लोग पहले पगड़ी पहनते थे, उसके बाद जो टोपी का चलन हुआ वो महात्मा गांधी के समय से हुआ। हालांकि उस समय भी लोग महात्मा गांधी प्रभावित नहीं थे और उनका टोपी पहनने की अलग परंपरा थी। पर 1918 और 1919 में जब असहयोग आंदोलन हुआ, उस दौरान जो टोपी था वो एक सिंबल बन गया और सिंबल के चलते वो टोपी इतनी ज़्यादा प्रभावित किया लोगों को कि लोगों में टोपी पहनने की परंपरा हो गई। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो केवल और केवल लोग नॉर्मल पहनते थे, सामान्य रूप से टोपी पहनते थे, बाद में वो टोपी राजनीतिक हो गई, यानी कि कांग्रेसियों की पहचान हो गई वो टोपी, यानी सफेद टोपी। ऐसा नहीं टोपी आज पहनते नहीं लोग, आज भी टोपी पहनते हैं और उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, बंगाल, कर्नाटक और बंगाल, महाराष्ट्र में आज भी लोग टोपी पहनते हैं। जैसे आपने देखा होगा अभी हाल में ही अन्ना हजारे ने एक दिल्ली में एक आंदोलन के 2012 की बात है, 10 साल पहले, वहां पर भी उनकी पहचान टोपी से थी। और आज भी अगर आप जाएंगे तो कई पुराने लोग और कई ऐसे राज्य हैं जहां पर टोपी, सफेद टोपी की परंपरा है, वो लगातार चली आ रही है। और ये परंपरा कोई विशेष जाति या विशेष दल की नहीं है, सफेद टोपी लगाई जाती रही है और ये परंपरा रही है और लोग टोपी लगाते हैं। पर अगर सफेद टोपी की बात करें तो विशेषकर जो इसकी शुरुआत वो कांग्रेसियों के समय में हुई, महात्मा गांधी ने इसकी शुरुआत की, तो कहा जा सकता है कि जो सफेद टोपी की शुरुआत उसका श्रेय महात्मा गांधी को ही जाता है। उसके बाद जवाहरलाल नेहरू, आपने हमेशा देखा टोपी पहने रहे, लाल बहादुर शास्त्री हमेशा टोपी पहने रहे। तो तमाम बड़े नाम रहे जो देश के महत्वपूर्ण पदों पर जिन्होंने काम किया, वो सब लोग सफेद टोपी लगाते रहे और जो टोपी की परंपरा थी वो लगातार चलती आई। उसके बाद एक टोपी की बात और होती है तो बात होती है 1925 में आरएसएस की। आरएसएस की शुरुआत डॉक्टर बलिराम हेडगेवार ने की थी और उसके बाद जब आरएसएस की शुरुआत हुई तो जो उनका गणवेश था उसमें खाकी पैंट थी, खाकी शर्ट थी, खाकी मोजे थे, खाकी जूते थे।
और साथ ही साथ जो टोपी थी वो कहा जाता वो भी खाकी थी। और चूंकि खाकी टोपी पुलिसिया व्यवस्थाओं को दिखाती है, पुलिस की होती थी, इसलिए कहा जाता रहा है, इस कंफर्म नहीं है, इसकी कोई पुष्टि नहीं है, पर कहा जाता रहा कि इसलिए उन्होंने अपनी टोपी को काला कर दिया कि वो बिल्कुल जो जो उनकी टोपी थी उसका कलर, उसका रंग जो था वो खाकी था। तो बाकी गणवेश तो उनका खाकी रहा, खाकी नेकर, खाकी शर्ट और खाकी मोजे, काले जूते, पर जो उनका जो टोपी का रंग था वो काला हो गया। और फिर उसमें चेंज किया गया और चेंज जब हुआ तो बदलाव के समय जो शर्ट थी, जो खाकी थी, उस शर्ट को बदलकर भी सफ़ेद कर दिया गया। तो जो आरएसएस का गणवेश था वो खाकी पैंट, हाफ पैंट थी शुरुआत में, अब तो खैर फुल पैंट हो गई है। खाकी पैंट, हाफ पैंट, सफ़ेद शर्ट, खाकी मोजे, काले जूते और काली टोपी, और साथ में एक बैत जो उनकी पहचान रहा है आत्मरक्षा के लिए। तो ये तो रही आरएसएस की बात। उसके बाद अगर जो टोपी की परंपरा है वो लगातार चलती आ रही थी और भारतीय के स्वतंत्रता संग्राम में टोप, जो सफ़ेद टोपी है उसकी बहुत बड़ी एक भूमिका है, क्योंकि देखा जाता है जो भी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे वो एकजुट होकर सफ़ेद टोपी पहनते थे। जो टोपी जिसको हम गांधी टोपी, नेहरू टोपी भी कहते हैं, सफ़ेद टोपी झुकाव वाली, सामने झुकाओ पीछे झुकाओ, जिसको भी हाल में ही हमने देखा था। अगर आप जाएंगे महाराष्ट्र जाएंगे, कई बड़े प्रदेश में जाएंगे जहाँ पर पुराने स्वतंत्रता संग्राम सेनानी आज भी रहते हैं, जो अभी जीवित हैं, वो आज भी सफ़ेद टोपी पहनते हैं, झुकी वाली। और कहने के मुताबिक इस टोपी को गांधी और नेहरू टोपी कहा जाता है। और बेसिकली कहा जाए तो ये गांधी क्या, ये पूरी तरह से महात्मा गांधी की शुरुआत की ही टोपी है। उस समय जितने भी स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे वो सारी सफ़ेद रंग की टोपी पहनते थे, जो बाद में गांधी टोपी के नाम से प्रसिद्ध हुई और लोगों ने इसको पहना। और जो टोपी की परंपरा है वो लगातार चलती आई, आज भी कई राज्यों में लोग पहनते हैं। अब इसके बाद जो टोपी की जो अलग अलग जो चलन है वो चलता गया। 1948 में कहा जाता है कि जब जेपी जगत प्रकाश नारायण और लोहिया और कृपलानी जब कांग्रेस में थे तो कांग्रेस की कुछ नीतियां ऐसी थी, उनको लगा कि ये कांग्रेस महात्मा गांधी से नीति से हट के जा रही है, तो वो अलग हो गए। और 1948 में उन्होंने सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना की, स्वयं की पार्टी थी, और उस समय उन्होंने काले लाल रंग की टोपी पहनी थी। हालांकि उसमें समाजवादी पार्टी नहीं बनी थी, जो मैं बता रहा हूँ सोशलिस्ट पार्टी बनी थी 1948 में तथ्यों के अनुसार, और उन्होंने लाल टोपी पहनी थी।
और साथ ही साथ कहा जाता है जब भगत सिंह और रा, राजगुरु सुखदेव और चंद्रशेखर आजाद ये भी क्रांति के प्रतीक लाल टोपी को पहनते थे। उनका कहना था कि क्रांति का प्रतीक है, हम लाल टोपी पहनेंगे। उसके बाद फिर टोपी की परंपरा लगातार बढ़ती चली गई और जो सफेद टोपी थी वो आज भी पुराने लोग पहनते हैं। उसके बाद उन्नीस सौ बानवे में जब जनेश्वर मिश्रा के सहयोग से मुलायम सिंह यादव ने समाजवादी पार्टी की स्थापना की तो उनका सिंबल था लाल टोपी। यानी आज भी आप देखेंगे समाजवादी पार्टी के जो लोग हैं वो लाल टोपी पहनते हैं। उनके सारे बड़े नेता हो, चाहे पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव की बात करें तो लाल टोपी पहनते हैं। और इनका कहना है कि लाल टोपी क्रांति का प्रतीक है और लोग लोगों के लिए रेड अलर्ट है, जो गलत काम कर रहे हैं या जो सत्ता का दुरुपयोग कर रहे हैं उनके लिए रेड अलर्ट है। और जैसा कि आपने अभी पिछले विधानसभा चुनाव में देखा होगा, आरोप प्रत्यारोप का दौर चल रहा था। उसके बाद ये तो हो गई लाल टोपी की बात। तो समाजवादी की पहचान लाल टोपी रही। उसके बाद जो टोपियों का चलन है वो बढ़ता गया। बढ़ता कैसे गया? अलग अलग धर्म में अलग अलग व्यवस्थाओं में टोपियां बदलती गई। सबसे बड़ी बात, एक गुलाबी गैंग आई थी जो कि संपत पाल ने खोली थी। गुलाबी गैंग में गुलाबी टोपी चलती थी, जो महिलाओं संबंधी जो शोषण होता था उसके खिलाफ आवाज़ उठाती थी। उसके बाद टोपी बदली किसान यूनियन की। जब किसान यूनियन की शुरुआत हुई तो चूंकि किसान यूनियन का सीधा सीधा जो उद्देश्य है, जो उनका लगाव है, जो उनका जुड़ाव है, वो कृषि से है। और कृषि को दिखाते हुए हरियाली, यानी किसान यूनियन के आप जो नेता देखेंगे, अभी आपने भी जिस तरह किसान आंदोलन हो रहा, हो रहा था, आपने देखा किसानों के बड़े बड़े नेता वो हरे रंग की टोपी पहनते हैं। तो ये किसान यूनियन की बात हो गई। तो किसान यूनियन की जो पहचान है, अगर कहीं भी आपको हरे रंग का गमछा और हरे रंग की टोपी अगर वो पहन के दिखाई दे तो बिल्कुल आप मान सकते हैं कि वो किसान यूनियन से ही जुड़ा हुआ कोई सदस्य, कार्यकर्ता या कोई उनका पदाधिकारी होगा। तो यानी किसान यूनियन की जो टोपी है वो हरी है। उसके बाद तमाम तरह के दल आए और सब दलों ने अपनी पहचान को स्थिर करने के लिए, पहचान बनाने के लिए टोपियों का इस्तेमाल किया। जैसे अब अगर हम बात करें तो एक दल अभी शुरुआत में जो कि पहले भारतीय जनता पार्टी का सहयोगी दल था, उसके बाद समाजवादी पार्टी के गठबंधन में शामिल हुआ। उस दल का नाम है सुभाषपा, सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी, जिसके राष्ट्रीय अध्यक्ष ओम प्रकाश राजभर हैं। तो उनकी अगर पहचान माने तो पीले रंग की टोपी पहनते हैं और पीले रंग का गमछा ओढ़ते हैं, तो उनकी पहचान पीली टोपी है। तो सुभाषपा की पहचान पीली टोपी है। और अब जो एक नई शुरुआत हो रही है, हालांकि पहले ही पहनी गई भारतीय जनता पार्टी में, जब 10 मार्च को 5 विधानसभाओं के परिणाम आए थे, जिसमें भारतीय जनता पार्टी ने पुराना प्रदर्शन दोहराते हुए 4 विधानसभाओं में अपनी जीत सुनिश्चित की थी।
और उस जीत के चलते मणिपुर, गोवा, उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड में एक अलग लहर थी और लहर का एक उत्साह दिखाते हेतु जब प्रधानमंत्री 11 मार्च को गुजरात पहुंचे थे तो गुजरात में उन्होंने 11 मार्च को भगवा टोपी पहनी थी, यानी कि भगवा कलर की टोपी, यानी ऑरेंज कलर की टोपी, यानी कि नारंगी कलर की टोपी। और इस टोपी में जो तरीका है, जो बनावट है, जो डिजाइन है, वो उत्तराखंड से लिया गया, ब्रह्म कमल से बनाया गया। तो जो तरीका है टोपी का वो उत्तराखंड की जैसी डिजाइन की है और ब्रह्म कमल का इसमें जो चित्र लगाया गया है। तो कुल मिला के बीजेपी ने भी अब टोपी से अपनी शुरुआत की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 11 मार्च को पहनी थी और आज बीजेपी के बयालीसवें स्थापना दिवस के मौके पर सभी सांसदों, सभी कार्यकर्ताओं को एक संदेश दिया गया कि अब आपको भगवा टोपी पहननी है। यानी अब जो भगवा पहचान भारतीय जनता पार्टी के लोगों की थी वो भगवा टोपी भी पहनेंगे। तो ये आज शुरुआत हुई। अब शुरुआत तो जरूरी है ही, क्योंकि अब जो सबसे कठिन चुनाव है वो है गुजरात का, हिमाचल प्रदेश का। कहा जा सकता है कि जम्मू और कश्मीर यानी जे एंड के में भी चुनाव हो सकता है, हालांकि इसकी पुष्टि नहीं है, पर हिमाचल प्रदेश और गुजरात में चुनाव अक्टूबर और नवंबर में होने हैं, जिसकी तैयारियां भी लगातार चल रही हैं। प्रधानमंत्री लगातार गुजरात में जा रहे हैं, वहाँ रोड शो भी कर रहे हैं। गृह मंत्री, सहकारिता मंत्री अमित शाह भी वहाँ जा रहे हैं, लगातार शो कर रहे हैं, रोड शो कर रहे हैं, रैलियां कर रहे हैं और कांग्रेस भी वहां पर पूरी जद्दोजहद से लगी हुई है। तो गुजरात, हिमाचल प्रदेश चूंकि अब चलन शुरू करना है और बीजेपी का हमेशा थिंक टैंक रहता है, एक मेहनत रहती है कि चुनाव की शुरुआत कर देते हैं। हालांकि शुरुआत उनकी पहले भी थी और लगातार प्रयास कर रहे थे, पर अब जो युद्ध स्तर पे चुनावी रैलियां, शो और ये प्रचार वो अब शुरू कर दिया है। भाई समय बाकी नहीं, पाँच छः महीने बाकी हैं, तो निश्चित रूप से मेहनत तो करनी पड़ेगी। तो यहाँ पर जो टोपी का मैंने आपको बताया कि टोपी का युग जो है वो अभी से नहीं है। मैंने आपको बताया कि पहले लोग टोपी पहनते थे और इसकी एक औपचारिक शुरुआत 1918 और 1919 में हुई, जब गांधी जी द्वारा, जो राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी द्वारा असहयोग आंदोलन की शुरुआत की गई। उस दौरान जो सफेद टोपी है, जो गांधी टोपी कहा जाता है, वो सिंबल बन गई थी और बाद में फिर खादी से बनाई गई। और फिर वो टोपी की शुरुआत होते होते 1925 में फिर आरएसएस से जब शुरुआत हुई थी, डॉक्टर बलिराम हेडगेवार ने इसकी शुरुआत की थी, तो वो टोपी थी खाकी से फिर काली कर दी गई। उसके बाद 1948 में सोशलिस्ट पार्टी, जो कि कहा जाता है कि लोहिया, जेपी और कृपलानी साहब ने मिलकर बनाई थी, कांग्रेस से नाराज होने के बाद फिर उन्होंने लाल टोपी वहां पहनी थी।
और कहा जाता है कि चंद्रशेखर आजाद, भगत भगत सिंह, सुखदेव राजगुरु ने भी लाल टोपी थी क्रांति के प्रतीक के तौर पर। फिर उन्नीस सौ बानवे में मुलायम सिंह यादव ने जब समाजवादी पार्टी की स्थापना की, फिर उन्होंने लाल टोपी को अपना औपचारिक चिन्ह माना कि ये हमारा लाल टोपी समाजवादी पार्टियों की पहचान है। उसके बाद फिर हम लगातार देख ही रहे हैं कि सभी जगह वैसी ही व्यवस्थाएं और जो सफेद टोपी वो आज भी चल रही है। कांग्रेस सेवा दल के लोग आज भी सफेद टोपी लगाते हैं, अगर आप देखेंगे तो आज भी सफेद टोपी लगाते हैं। और फिर अब टोपी की जो परंपरा है वो लगातार चलती जा रही है। एक प्रकार से जो टोपी है वो पूरी तरह, उसका पूरी तरह से राजनीतिकरण हो गया है। किसान मंच मंच वाले या किसान आंदोलन वाले किसान नेता हरी टोपी लगाते हैं, सुभाषपा वाले सुहेल सुहेल भारतीय समाज पार्टी वाले पीली टोपी लगाते हैं, बहुजन समाज पार्टी वाले नीली टोपी लगाते हैं। अभी हाल में ही इस पार्टी का गठन हुआ आज़ाद समाज पार्टी, जो कि भीम आर्मी के चीफ चंद्रशेखर आज़ाद की है, वो लोग भी नीली टोपी लगाते हैं। और अब भारतीय जनता पार्टी ने जो शुरुआत की है भगवा टोपी से, और साथ ही साथ इस दौरान एक पार्टी जो 1912 से अन्ना आंदोलन के बाद उभरी थी, उसका नाम है आम आदमी पार्टी। जी हाँ, तो उस समय जब उन्होंने भी उस सफ़ेद टोपी का उपयोग किया था और टोपी पर लिखा था मैं अन्ना हूं, उसके बाद वो जो सफ़ेद टोपी की पहचान है आम आदमी पार्टी आज भी जीवंत की हुई है। और आम आदमी पार्टी को सफ़ेद टोपी, हालांकि सफ़ेद टोपी केवल सफ़ेद टोपी नहीं होती है, उसमें आम आदमी आम आदमी पार्टी का जो चुनाव चिन्ह है झाड़ू वो भी बनी रहती है और आम आदमी पार्टी भी लिखा रहता है। तो कुल मिला के मैंने आपको बताया कि किस तरह से टोपी की परंपरा चली आ रही है और लगातार जो राजनीतिक दल है नए नए जो बन रहे हैं और जो शुरुआत कर रहे हैं वो भी लगातार टोपी को पहनना शुरू कर रहे हैं। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि जब टोपी की परंपरा शुरू हुई और टोपी की बात की गई तो यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप के दौर भी शुरू हो गए। नरेंद्र मोदी जो देश के प्रधानमंत्री हैं वो लगातार समाजवादी पार्टी के लोगों ने कहा कि ये इस तरह से लाल टोपी में हैं, उन्होंने भी कटाक्ष किए। जब कटाक्ष किए तो अखिलेश यादव ने कहा कि ये रेड अलर्ट है, जो देश की जनता का खून चूस रहे हैं ये उनकी रेड अलर्ट है और लाल क्रांति है, इसका उन्होंने नाम दिया लाल क्रांति। और जब 11 मार्च को नरेंद्र मोदी जो कि देश के प्रधानमंत्री, उन्होंने भगवा टोपी पहनी थी, भगवा टोपी पहनने के बाद और जब आज बीजेपी बीजेपी के बयालीसवें स्थापना दिवस के मौके पर सभी सांसदों को, सभी कार्यकर्ताओं को भगवा टोपी जो कि उत्तराखंड के डिजाइन के हिसाब से बनी है और जिसमें ब्रह्म कमल लिया गया है, उसको पहनने को कहा गया, तो फिर आरोप प्रत्यारोप का दौर शुरू हो गया। और जो राजनीतिक दल हैं उनके बीच में कि अब आप भी टोपी पहनने लगे, हम लाल पहनते थे, अब भगवा पहनने लगे। तो कुल मिला के जो टोपी की परंपरा है बहुत पुरानी है और राजनीतिक दलों में हमेशा इसको अपनाया है और अपने आप को दिखाने के लिए अपना एक सिंबल के रूप में टोपी का उपयोग किया है। टोपी की मैंने शुरुआत आपको बताई, सफ़ेद टोपी से शुरुआत होती चली गई और फिर उसके बाद सभी दलों ने अपनी अपनी शुरुआत की और उन्होंने अपना स्थान, एक अपनी टोपी, एक टोपी का रंग, एक टोपी का डिजाइन निश्चित किया अपने कार्यकर्ताओं की पहचान को बनाने के लिए, क्योंकि पहचान बनानी बहुत आवश्यक है। तो टोपी का वजूद आज से नहीं, टोपी का वजूद बहुत सालों से है। टोपी का वजूद हमारे देश में सौ साल पुराना है, पर आज टोपी पर जिस तरह से आरोप प्रत्यारोप हो रहा है, टोपी पर जिस तरह राजनीति हो रही है, ये राजनीति नहीं होनी चाहिए। मैं इस राजनीति का पूरी तरह से विरोधी हूँ। विरोधी इसलिए हूँ कि ऐसी कोई पार्टी नहीं है जो टोपी नहीं पहनती है। सब अपना अपना सिंबल बनाए हैं, सब अपना अपना रंग बनाए हैं, तो फिर भगवा टोपी पहनने पर, लाल टोपी पहनने पर ये आरोप प्रत्यारोप का दौर क्यों? अगर आप अपनी पार्टी की पहचान किसी रंग विशेष की टोपी से बना रहे हैं तो इसमें किसी भी अन्य दल को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, कोई विरोध नहीं होना चाहिए। अगर आपकी लाल टोपी है तो दूसरे की भगवा टोपी हो सकती है, अगर आपकी भगवा टोपी है दूसरे की हरी टोपी हो सकती है, और अगर आपकी हरी टोपी है तो दूसरे की नीली टोपी भी हो सकती है। भाई सब, सबकी पार्टी, सबका अपना अपना सिंबल है। और कोई सफ़ेद टोपी रखता है तो कोई जिसमें झाड़ू बना के रखता है, आम आदमी पार्टी जैसी पार्टी है। तो यहाँ पर आरोप प्रत्यारोप के दौर नहीं होने चाहिए और साथ ही साथ स्पष्ट होना चाहिए कि हमको राजनीति टोपी को लेकर नहीं करनी है, क्योंकि टोपी की परंपरा बहुत पुरानी है और जो टोपी की शुरुआत हुई थी वो हमारे स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने की थी, सफेद टोपी पहन के, जिसको गांधी टोपी भी कहा जाता है। तो जिस टोपी की शुरुआत देश के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी ने की थी, उस टोपी को लेकर कोई आरोप प्रत्यारोप नहीं होना चाहिए। हालांकि सफेद टोपी आज भी कांग्रेसी पहनते हैं, उनका सेवा दल आज भी सफेद टोपी का उपयोग करता है और उस सफेद टोपी के अलावा आम आदमी पार्टी भी सफेद टोपी का उपयोग करती है, आम आदमी पार्टी लिखकर और झाड़ू का चिन्ह बनाकर, उनका चुनाव चिन्ह है। तो जो हमारा आज मुद्दा था वो टोपी का, उस मुद्दे में हमने निश्चित रूप से ये बात स्पष्ट की कि टोपी की परंपरा है वो बहुत पुरानी है और पार्टियां इसको अपने राजनीतिक उपयोग के लिए करती आई हैं। सब पार्टी का अपना अपना चिन्ह है और सबकी अपना कलर है, सबकी अपनी टोपी है। और इस टोपी की शुरुआत मैंने आपको बताया कि स्वतंत्रता संग्राम सेनानियों ने की थी। तो ये वो टोपी है जिससे एक प्रकार से देश का आंदोलन झलकता था। जब 1918-19 में देश के असहयोग आंदोलन में टोपी पहनी गई थी तो इसको गांधी टोपी से प्रभावित कहा, गांधी टोपी कहा गया। और वही गांधी टोपी की पहचान आज भी हमारे देश में बनी है, क्योंकि गांधी टोपी का जो तरीका है उसी तरीकों को लेकर आज भी टोपियां बनाई जाती हैं। कोई गोल या चौकोर टोपी नहीं बनाता है। तो जो गांधी टोपी की पहचान थी, हालांकि कलर रंग बदल गए हैं, उसी गांधी टोपी को कोई लाल रंग में पहनता है, कोई भगवा में पहनता है, कोई नीले पहनता है, कोई हरा पहनता है, पर जो, जो तरीका टोपी का था वो गांधी टोपी था। और सारी ही गांधी टोपी है, केवल उनका रंग बदला है। पार्टियों ने अपने रंग के हिसाब से, अपनी पहचान के हिसाब से, अपने कार्यकर्ताओं को नई रूप, नई शक्ति, नया उत्साह देने के लिए उसके रंग को बदला है, उसके तरीकों को बदला है, उसके चिन्हों को बदला है, पर टोपी तो वही है। टोपी कल भी एक अस्तित्व को प्रदर्शित करती थी, टोपी आज भी अस्तित्व को प्रदर्शन करती है। टोपी कल भी आंदोलन को जीवित करती थी, टोपी आज भी आंदोलन को जीवित करती है। टोपी कल भी देश को धार देती थी, टोपी आज भी देश को धार देती है, चाहे सत्ता पक्ष के रूप में और चाहे विपक्ष के रूप में। तो टोपी परंपरा रही है और टोपी पर आरोप प्रत्यारोप का दौर बंद होना चाहिए। सबकी अपनी परंपरा है, सबकी अपनी पहचान है, क्योंकि हमारा देश महान है। तो आज की चर्चा में इतना ही। नमस्कार।
आप देख रहे हैं प्राइम टीवी, सच साहस सरोकार।